तो फ्रेंड अगर आप चाहते हो यार कि आपके अलावा आपके facebook page पर कोई और बंदा पोस्ट ना कर पाए, तो आज की वीडियो में आपको बताऊंगा कि आपको कैसे इस सेटिंग को इनेबल करना है, यानी कि आपका facebook page केवल आप ही उस पर पोस्ट कर पाओ। तो आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आपको इस सेटिंग कैसे इनेबल करना है, आपका कोई भी फॉलोअर उस पर पोस्ट ना कर पाए। तो फ्रेंड वीडियो बहुत हेल्पफुल होने वाली है, इसलिए मेरा आपसे छोटी सी गुजारिश है, आपको अपने चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है और वीडियो को लाइक कर लेना है, क्योंकि ऐसे ही हेल्पफुल कंटेंट मैं आप सभी के साथ शेयर करता रहता हूँ। चलिए फ्रेंड शुरू करते हैं।
तो फ्रेंड जैसा कि आप देख पा रहे हो कि मैं अपनी मोबाइल स्क्रीन पर ना आके अपने डेस्कटॉप स्क्रीन पर आया हूं और आप ये प्रोसेस अपने मोबाइल फ़ोन पर भी कर सकते हो। कैसे करना है, आपको सबसे पहले अपने गूगल क्रोम ब्राउज़र पर आना है और यहाँ आपको थ्री डॉट शो हो रहे होंगे या फिर एक एरो का बटन शो हो रहा होगा आपके गूगल क्रोम ब्राउज़र में। फ्रेंड राइट कॉर्नर में आपको टैप करना है और यहाँ आपको शो हो रहा होगा क्या, डेस्कटॉप साइट मोड में कन्वर्ट करने का एक ऑप्शन। तो फ्रेंड आपको आपके गूगल क्रोम ब्राउज़र को डेस्कटॉप साइट में कन्वर्ट कर लेना है। उसके बाद क्या करना है फ्रेंड, आपको कुछ नहीं करना है। यहाँ पे आपको आपके फेसबुक पर लॉगिन हो जाना है और आपको आपके facebook page पर आ जाना है, जिस पर आप जो हो अपने facebook page की जो पोस्ट है उनको बंद करना चाहते हो कि कोई भी अदर पीपल आपके facebook page पर कोई भी पोस्ट ना कर पाए। तो फ्रेंड आपको सबसे पहले आपके facebook page पर आना है, उसी पर्टिकुलर facebook page पर आपको आ जाना है। तो फ्रेंड आप देख पा रहे हैं कि मैं उस पर्टिकुलर facebook page पर आ चुका हूं, कुछ इस तरीके से आपको दिख रहा होगा। चलिए फ्रेंड हम यहाँ पे अपने facebook page को ओपन कर लेते हैं। तो ये हम हमारा facebook page है जो कि आप इस तरीके से देख पा रहे हो। यहाँ आपको कुछ ऑप्शंस हो रहे होंगे फ्रेंड, लेफ्ट कॉर्नर में professional dashboard, insight, ad centre और क्रिएट एड्स एंड लास्ट में आपको सेटिंग का ऑप्शन आ रहा होगा। सिंपली आपको सेटिंग पर टैप कर देना है फ्रेंड। जैसे आप सेटिंग पर टैप कर दोगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस ओपन होके आ जाएगा। यहाँ ऑप्शन आ रहा होगा क्या, प्राइवेसी। सिंपली आपको प्राइवेसी पर टैप कर देना है और प्राइवेसी फ्रेंड आप जैसे ही टैप कर दोगे तो आपके सामने इतने सारे ऑप्शंस आ जाएंगे। यहाँ पे देखिए आपको शो हो रहा होगा क्या, पेज एंड टैगिंग। सिंपली आपको पेज एंड टैगिंग पे क्लिक कर देना है फ्रेंड। पेज एंड टैगिंग पे आप जैसे क्लिक करोगे तो यहाँ ऊपर की ओर ही ऑप्शन आ रहा होगा क्या, who can post on your page, यानी कि आप क्या चाहते हो आपके फ्रेंड जो हैं वो आपके facebook page पर पोस्ट कर पाएँ या नहीं कर पाएँ। तो फ्रेंड आपका ये एवरीवन है, यानी कोई भी बंदा आपके facebook page पर पोस्ट कर सकता है, लेकिन आप इसको बंद कर सकते हो। कैसे करना है, आपको एवरीवन पर टैप करना है और यहाँ आपको ओनली मी को सेट कर लेना है। जैसे आप ओनली मी को सेट करके यहाँ पे सेव कर दोगे फ्रेंड, तो सेव करने के बाद अब आपके अलावा आपके facebook page पर कोई भी बंदा पोस्ट नहीं कर पाएगा। तो फ्रेंड मैं आशा करता हूँ कि आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक कर लीजिए, क्योंकि ऐसे ही हेल्पफुल कंटेंट मैं आप सभी के साथ शेयर करता रहता हूँ। मिलते हैं अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए ख्याल रखिए अपना, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। Thank you so much.